अस्सलाम वालेकुम, आपका भाई साजिद रहमानी। तो दोस्तों हाजिर हूँ एक और ब्रांड न्यू वीडियो के साथ। आप लोगों में से बहुत सारे कमेंट्स आते थे कि साजिद भाई Tech news को भी शामिल किया करें, टेक चैनल है लेकिन Tech news को शामिल नहीं किया जाता। तो मैंने फ़ैसला किया दोस्तों वीक में एक या दो वीडियो हम Tech news की भी शामिल किया करेंगे। आज की वीडियो भी Tech news के रिलेटेड होने वाली है, बहुत सारे स्मार्टफोन्स लॉन्च होने वाले हैं और भी कई चटपटी Tech news शामिल होंगी दोस्तों। तो हमेशा की तरह वीडियो पसंद आए लाइक तो कीजिएगा ही, साथ में चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको हर आने वाले न्यू मोबाइल की अपडेट मिलती रहे। ज़्यादा बोर नहीं करता, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली जो न्यूज़ निकल कर आ रही है दोस्तों वो Oppo की तरफ से है। Oppo हर एक नई टेक्नोलॉजी में सबसे आगे होता है। Oppo का सब ब्रांड है Realme। अब Realme एक नई सीरीज़ लॉन्च करने जा रहा है Realme x seven के नाम से। लेकिन दोस्तों इस सीरीज़ की जो सबसे ख़ास बात है वो इस मोबाइल फ़ोन में फास्ट चार्जिंग होने वाली है। पहली बार हमें किसी मोबाइल फ़ोन में वन ट्वेंटी फाइव what की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलेगी, जो कि बहुत ज़्यादा फास्ट होने वाली है। अब तक हमने एटीन what की देखी थी, फिर ट्वेंटी फाइव what I, फिर थर्टी what I, forty five watt I, sixty five watt की फास्ट चार्जिंग आई। लेकिन दोस्तों अब Realme ने बहुत बड़ा धमाका कर दिया है, अनाउंस किया कि फर्स्ट सितंबर को एक स्मार्टफोन लॉन्च होगा और वहां पर हम वन ट्वेंटी फाइव what की फास्ट चार्जिंग को इंट्रोड्यूस करवाएंगे। अब ये बहुत बड़ा चेंज होने वाला है दोस्तों। हालांकि जो मोबाइल की स्पेक्स हैं वो अभी तक निकल कर नहीं आई हैं, लेकिन ये ज़रूर है कि मोबाइल में हमें एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगा और वहाँ पर वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी होने वाला है। तो देखते हैं दोस्तों फर्स्ट सितंबर को क्या निकल कर आता है, बाकी की स्पेसिफिकेशंस इस स्मार्टफोन की कैसे होने वाली हैं। लेकिन वन ट्वेंटी फाइव what की फास्ट चार्जिंग एक बहुत बड़ा चेंज होने वाली है। आगे चलें तो दोस्तों एक और जो Tech news हमें देखने में मिल रही है वो Xiaomi की तरफ से है। Xiaomi एक स्मार्टफोन लॉन्च करने वाला है जहां पर हमें वायरलेस एयरफोन्स साथ में मिलेंगे। अब आप कहेंगे यार बहुत सारे ब्रांड्स ये तो कर रहे हैं, जब भी कोई प्री ऑर्डर करते हैं तो वायरलेस एयरफोन्स हमें साथ में मिल जाते हैं, लेकिन अब की बार Xiaomi इससे कुछ अलग करने वाला है। आपको एयरफोन्स तो मिलेंगे लेकिन मोबाइल में ही मिलेंगे। कैसे? ऐसे ही जैसे आपको Samsung के स्मार्टफोन्स में एस पेन मिलती है, यानी कि मोबाइल के अंदर ही आपको एयरफोन्स एडजस्टेबल मिलेंगे। अब ये बहुत ज़्यादा खुश आइंद है दोस्तों मेरे लिए तो, क्योंकि मैं जब भी मोबाइल में मोबाइल के साथ एक हैंड फ्री लाजमी रखता हूँ और जब भी उस हैंड फ्री को पॉकेट से निकालता हूँ तो मुझे वो उलझी हुई मिलती है, मुझे हमेशा उसे सुलझाना ही पड़ता है। तो अब इससे तो जान छूट जाएगी क्योंकि वायरलेस एयरफोन्स हमें साथ में ही मिलने वाले हैं। लेकिन देखना ये है दोस्तों, एयरफोन्स तो यहाँ पर दे देगा Xiaomi, mobile की बाकी की जो स्पेसिफिकेशंस है वो क्या निकल कर आती हैं। अगर यहाँ पर एयरफोन्स की क्वालिटी को अच्छा कर दिया जाता है और मोबाइल की जो बाकी की स्पेसिफिकेशंस है अगर हमें उन पर कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है तो मेरा ख्याल है हमें ऐसे एयरफोन्स की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद जो Tech news है दोस्तों वो भी Xiaomi की तरफ से है। Xiaomi ने अपने कुछ स्मार्टफोन्स की प्राइस को डाउन कर दिया है, जिसमें Redmi Note nine है, Note nine Pro है और Redmi Note nine S है। Redmi Note nine की प्राइस की बात करें तो दोस्तों इसकी पहले जो प्राइस थी वो चौंतीस हज़ार थी, लेकिन एक हज़ार प्राइस डाउन हुई है और इस वक्त इस मोबाइल फ़ोन की प्राइस तैंतीस हज़ार हो चुकी है। वहीं पर Redmi Note nine Pro की बात करें तो इस मोबाइल फ़ोन की पहले जो प्राइस थी वो फोर्टी सिक्स थाउजेंड यानी कि छियालीस हज़ार थी। इस मोबाइल फ़ोन की प्राइस भी एक हज़ार डाउन हुई है और इस वक्त इस मोबाइल फ़ोन की प्राइस फोर्टी फाइव थाउजेंड हो चुकी है। वहीं पर Redmi Note nine S की बात करें तो यहाँ पर इस मोबाइल फ़ोन की जो पहले प्राइस थी दोस्तों वो फोर्टी वन थाउजेंड थी, लेकिन एक हज़ार प्राइस इसकी भी डाउन हुई है और इस वक्त इस मोबाइल फ़ोन की प्राइस फोर्टी थाउजेंड हो चुकी है। अब ये तीनों ही स्मार्टफोन जो है दोस्तों अपने प्राइस पैकेट में काफ़ी तगड़े स्मार्टफोन है। एक एक हज़ार प्राइस नीचे आ चुकी है। अगर आपको नहीं पता था तो अगर आप अब ये मोबाइल फ़ोन बाय करना चाहते हैं तो आपको इनकी न्यू प्राइस जो है वो पता होनी चाहिए, लेकिन ये इनवॉइस प्राइस है। इन तमाम प्राइस के ऊपर आपको ऑफलाइन मार्केट में डिस्काउंट भी मिल जाएगा। इसके बाद जो Tech news शामिल करने वाले हैं दोस्तों वो हुआवे की तरफ से है। हुआवे और टेलीनॉर के दरमियान एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है, जिसके मुताबिक अब आप हुआवे की ऐप गैलरी में Easypaisa को इस्तेमाल कर पाएंगे। यानी अगर आप कोई ऐप वगैरह बाय करना चाहते हैं, पेड ऐप्स जो होती हैं, या फिर आप अगर आप पबजी लवर्स हैं, कोई सीज़न वगैरह बाय करना चाहते हैं, तो अब आपको अपना debit card, master card use करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप ये तमाम काम Easypaisa के थ्रू बआसानी कर पाएंगे। इसके बाद जो Tech news है दोस्तों वो भी हुआवे की तरफ से ही है। हुआवे की जो Mate forty सीरीज़ लॉन्च होने वाली है उसकी बैक की कैमरा सेटअप की कुछ लीक्स निकल कर आई हैं दोस्तों, कुछ पिक्चर्स लीक हुई हैं, मैं यहाँ पर स्क्रीन पर डाल दूंगा। आप देख सकते हैं मोबाइल के बैक पर रिंग शक्ल में आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, लेकिन एक्सपेक्टेड किया जा रहा है दोस्तों इस मोबाइल फ़ोन में हमें एक सौ आठ मेगापिक्सल का सेंसर मिलने वाला है। अब ये हुआवे का फ्लैगशिप स्मार्टफोन होने वाला है दोस्तों, देखते हैं ये कब तक लॉन्च होगा, लेकिन इसकी जो बैक की कैमरा पिक्चर्स हैं वो लीक हुई हैं, वो मैं आपको दिखाना चाहता था। आगे बात करें तो दोस्तों एक और जो Tech news शामिल करने वाले हैं वो Vivo की तरफ से है। Vivo s seven को लॉन्च कर दिया गया इंटरनेशनली मार्केट में। अब Vivo की ये जो सीरीज़ है दोस्तों ये पाकिस्तान और इंडियन मार्केट में अभी तक लॉन्च नहीं हुई है, ये एक अलग से नई सीरीज़ होने वाली है। अब इस मोबाइल फ़ोन की कुछ स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो यहाँ पर इस्तेमाल किया गया Snapdragon seven sixty five G का प्रोसेसर, जबकि मोबाइल के बैक पर सिक्सटी फोर मेगापिक्सल के मेन सेंसर के साथ क्वाड कैमरा सेटअप है। मोबाइल के फ्रंट पर आपको ड्यूल सेटअप मिलेगा, dual camera setup, selfie shooter मिलेगा फोर्टी फोर मेगापिक्सल की शक्ल में प्लस एट मेगापिक्सल की शक्ल में। इसके अलावा मोबाइल में आपको फोर थाउजेंड एम एच की थोड़ी सी छोटी बैटरी देखने को मिलेगी और इसके साथ साथ आपको यहाँ पर थर्टी थ्री what की फास्ट चार्जिंग भी मिलने वाली है। तो देखते हैं ये स्मार्टफोन पाकिस्तान और इंडियन मार्केट में कब तक आता है। अब तक की बात करें तो जो स्पेक्स निकल कर आई हैं काफ़ी तगड़ी स्पेक्स हैं, लेकिन देखना ही है इस मोबाइल फ़ोन की प्राइस क्या निकल कर आती है। आगे बढ़े तो दोस्तों एक और जो Tech news हम शामिल करेंगे वो Realme की तरफ से ही है। Realme eight and eight Pro की कुछ लीक्स निकल कर आ गई हैं। यहाँ पर हमें सिक्सटी फाइव what की फास्ट चार्जिंग मिलने वाली है। हालांकि Realme अपनी एक्स सेवन सीरीज़ में वन ट्वेंटी फाइव what की फास्ट चार्जिंग शामिल करने वाला है, जो कि मैंने सबसे पहले आपको Tech news दी है। लेकिन Realme eight and eight Pro की बात करें तो यहाँ पर हमें सिक्सटी फाइव what की फास्ट चार्जिंग मिलेगी। Realme eight में हमें forty three hundred M H की बैटरी मिलेगी, जबकि Realme eight Pro में हमें forty five hundred M H की बैटरी मिलेगी। लेकिन दोनों ही स्मार्टफोन में हमें सिक्सटी फाइव what की फास्ट चार्जिंग मिलेगी। अब Realme जो है दोस्तों पाकिस्तानी मार्केट में बहुत ज़्यादा over price mobile phone launch करता है। हालांकि ये ब्रांड्स ऐसा ब्रांड है जो तमाम स्पेक्स टाइम के लिहाज से चेंज करता रहता है, यानी अपने ट्रेंड में चेंज लेकर आता रहता है, जिद्दत के साथ मोबाइल फ़ोन को लॉन्च करता है, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा ओवर प्राइस लॉन्च करता है। देखना ये है ये जो स्मार्टफोन्स है यानी Realme eight and eight Pro किस प्राइस पैकेट में पाकिस्तानी मार्केट में आते हैं। इसके अलावा दोनों मोबाइल फ़ोन्स का जो वेट है वो दो सौ ग्राम्स होने वाला है। अब मेरी ये समझ से बाहर है दोस्तों, एक मोबाइल फ़ोन जिसमें forty three hundred M H की बैटरी है उसका वेट भी यहाँ पर दो सौ ग्राम्स दिखाया जा रहा है, जबकि forty five hundred M H की बैटरी वाले मोबाइल फ़ोन का जो वेट है उसका भी दो सौ ग्राम्स दिखाया जा रहा है। तो देखते हैं, लेकिन इस मोबाइल फ़ोन की जो थिकनेस है दोस्तों वो जस्ट एट एम एम होने वाली है। तो दोस्तों ये थी कुछ tech news जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करना ज़रूरी समझी। आपको ये वीडियो कैसी लगी लाइक और डिसलाइक से आगाह कीजिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसी tech news जो वो शामिल होती रहनी चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। चैनल पर नहीं हुआ तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ में बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आपको हर आने वाले न्यू मोबाइल की अपडेट मिलती रहे। ज़्यादा बोर नहीं करता, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह।